तो शुभम जी का सवाल है, ये एक मासिक एसआईपी जैसा करना चाहते हैं एलआईसी या लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर में, और इनकी नज़र है hdfc life पे लंबी अवधि के हिसाब से, वो भी 8-10 साल के हिसाब से। तो क्या ये तरीका ठीक रहेगा कि इंश्योरेंस सेक्टर की एक दो कंपनियों को चुन करके उनमें हर महीने कुछ पैसा डाला जाए?
ये बहुत अच्छा मेथड है। <clears throat> अब इसमें यही है कि सब जो हमारे यहाँ मेन चार इंश्योरेंस प्लेयर्स जो मैं ट्रैक करता हूँ, चारों की अपनी अपनी खासियत है। देखिए, प्रोडक्ट इनोवेशन के हिसाब से HDFC life product coverage के हिसाब से, रीच के हिसाब से एसबीआई लाइफ और एग्रेसिवनेस के हिसाब से आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल और पीएसयू में देखें तो एलआईसी। तो सबका अपना अपना आप चाहें तो सबका एक अच्छा बास्केट बना लीजिए और उस बास्केट बना के उसमें आप अपनी छोटी सी एसआईपी करते रहिए।
जी। लेकिन जैसे इनकी नज़र अपनी है इस पे hdfc life पर ही, तो ये क्या अभी ठीक जगह पे है जहाँ पे इनिशिएट करें, या जब मंथली एसआईपी ही करना है तो उसमें लेवल देखने की भी कोई ज़रूरत पड़ेगी क्या? तो शुरू करने, जब शुरू करें तब अच्छा है।
नहीं, एसआईपी नहीं नहीं, एसआईपी करने के लिए आपको कोई लेवल नहीं देखना है, बस अपना यही है कि स्टॉक hdfc life की जहाँ तक बात है, हर तीन चार परसेंट की गिरावट पे आप थोड़ा सा ऐड करते रहिए, बिकॉज इस सेक्टर में ग्रोथ इतना आगे जाके होगा कि ये आपको प्राइसेस समझ में नहीं आएंगे।
जी।
ये सब आप किसी टाइम में देखेंगे कि जो तीन डिजिट वाले हैं आपको चार डिजिट में दिखेंगे और फिर आप इंट्रोस्पेक्ट करेंगे मैंने क्यों नहीं लिया। तो ये आपको हमेशा मौका नहीं देंगे। देखिए, ये सब कंपनी के शेयर कभी भी ऊपर जाने में नहीं खरीदने चाहिए, बिकॉज इनका वैल्यूएशन 80-90 ऐसा वाला चलता है, ग्रोथ लगता है बहुत एक्सप्लोसिव होगा, तो उस लेवल पे जाएंगे तो आपका दो साल पैसा नहीं बनेगा। मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस है।
जी।
लेकिन करेक्शन में आप इसको एक्यूमुलेट कीजिए तो बहुत रनवे बचा।
लेकिन लेकिन अगर पूरे सेक्टर को लेकर के इसी तरह का नजरिया है तो किसी एक कंपनी को चुनना ठीक रहेगा या दो तीन का बास्केट बना लें जो आप कह रहे हैं? चार ही तो है नाम।
वो उनकी इंडिविजुअल एबिलिटी है, लेकिन मैं जब मार्केट टॉप पे रहता है ना, मैं हमेशा बास्केट प्रेफर करता हूँ। क्यों? और दूसरी बात क्या है कि इन, ये जो प्लेयर्स हैं ना, इन सबका अलग-अलग यूएसपी है, ये, इनका नेचर ही यूनिक है।
जी।
तो अगर आप उनके नेचर से बेनिफिट करना चाहते हैं तो फिर आपको बास्केट बनाना चाहिए, लेकिन ये भी आपको फिर समझना होगा कि कहीं ना कहीं आप रिस्क को डाइवर्सिफाई करेंगे और उसके कारण आपका रिटर्न भी थोड़ा मॉडरेट हो सकता है। तो ये भी है, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा।
जी।